श्रीमद्भागवत कथा का हुआ समापन। अतीत को कभी नहीं भूलें, अपना बीता हुआ कल नहीं भूलोगे तो अभिमान नहीं आएगा, कहा सुगनाबाई ने। क्षेत्र के कनवाडा कनवाडी रामकुंड बालाजी एवं केदारनाथ धाम मंदिर में चल रहे धार्मिक मेले के तहत श्रीमद्भागवत कथा के सातवें दिन गुरुवार को कथा का समापन कार्यक्रम हुआ। मध्य प्रदेश के उज्जैन राष्ट्रीय प्रवक्ता सुश्री सुगनाबाई ने कहा कि अतीत को कभी नहीं भूलें, अपना बीता हुआ कल नहीं भूलोगे तो अभिमान नहीं आएगा। मान सम्मान पाना है तो अतीत को नहीं भूलें। व्यक्ति धन से बड़ा नहीं होता है, स्वभाव से बड़ा होता है। ऊपर जाइए, सीढ़ियों की याद रखें, आगे बढ़ना है तो झुकना सीखें। सुदामा चरित्र की कथा में बताया कि सुदामा ने गरीबी का दुख देखा है। गरीबों को कभी मत सताओ, कभी किसी को परेशान नहीं करना चाहिए। धन से गरीब अमीर नहीं होता है, उसका व्यवहार ही धन है। जिसका कोई नहीं है उसका परमात्मा है। सुदामा कृष्ण के घर गए थे, तब तीन मुट्ठी चावल लेकर गए थे। भगवान कृष्ण ने सुदामा को गले से लगाया और अपने आंसुओं से भगवान ने सुदामा के चरणों को धोआ और सुदामा द्वारिका में एक रात रुके थे। धार्मिक मेले के तहत भंडारे का आयोजन हुआ। कार्यक्रम में भाजपा नेता श्री कृष्ण पाटीदार, जिला प्रमुख प्रेमबाई प्रधान, सीता कुमारी भील, भावना झाला, भागचंद, नरेंद्र मनीष चांदवाड़, अशोक दुबे, मेले समिति के अध्यक्ष चंद्रभान सिंह झाला उर्फ बब्बू पप्पू बना, संरक्षक जानकी लाल रावल, रामदयाल गुप्ता, हनुमान प्रसाद नागर, सरपंच रमेश चंद्र भील, रामगोपाल गुप्ता, मदन सिंह देवाड़ा, गिरिवर सिंह झाला, कैलाश चंद पालीवाल, दौलत सिंह सोनगरा, राम भरोस पटवा, लक्ष्मी नारायण नागर, रामगोपाल भील, रामगोपाल नागर, बालकिशन दुबे, भगवान दास बैरागी, गोपाल लाल मेघवाल, गोपाल सुमन और जालम सिंह सहित सदस्यों ने स्वागत किया। वहीं मध्य प्रदेश के उज्जैन राष्ट्रीय प्रवक्ता सुगनाबाई की विदाई की गई। BPA NEWS संवाददाता किशोर तंवर की रिपोर्ट।